अब दिल्ली में भी वर्षा अपना दस्तक देना प्रारम किया है दिगी फिर भी नब भार की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी कि नहीं होगी यह कालखंड एक प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है यह आजहादी के अमरित महत्वचव का कालखंड है पंदरा अगस का विशेश महत्वप है और आने वाले पचीज साल के लिए देश जब शताब्दी मनाएगा तो हमारी पचीज साल की आतरा कैसी रहे हम कितनी तेज गती से चले कितनी नई उचाईयों को पार करे इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है और उन संकल्पों के प्रती समर्पित होकर के देश को दिशा देना सदन देश का नित्तुत्व करे सदन के सभी मान्य सदस्या राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्त बने उस अर्थ में ये सत्र भी बहत महत्वपून है कि इसी समय राष्ट्पति पद और उपराष्ट्पति पद के चुनाज हो रहे हैं आज मत्दान भी हो रहा है और इसी कालखन में देश को नई राष्ट्पति नई उपराष्ट्पति उनका मार दर्शन प्लारंब होगा हम हमेशा सदन को संबाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं तीर सक्षेत्र मानते हैं जहां खुले मन से संबाद हो जरुत प्रड़ को वाद विवाद हो आलोचना भी हो बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके चीजों का बारिकियों से विश्टलेशन हो ताकि नीती और निणयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके मैं सभी आदनिय सांसदों से यही आगर करूँगा कि गहन, चिंतन, गहन, चर्चा, उत्तम चर्चा और सदन को हम जीतना जादा प्रोड़क्टिव बना सके सदन को जीतना जादा फ्रुटफुल बना सके उसलिए सब का सयोग हो और सब के प्रयाश से ही लोक्तंत्र चलता है सब के प्रयाश से ही सदन चलता है सब के प्रयाश से ही सदम उत्तम नेने करता है और इसलिए सदन की गरिवा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वा करते हुए इस सत्र का राष्ट हित में सरबाती को प्योग करे और हर पल याद रखे कि आज़ादी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्द की जेलों में काटी कुछ ने शहादत शुकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदर आगज सामने है तब सजन का सरबादिक सकारात्मगुपियों को यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद तो आप सुन रहे थे प्रधान मंतरी मोदी को जो मौनसुन सत्र की शुरुवात से पहले मीडिया कैमरों के से रूबरू थे और प्रधान मंतरी ने उम्मीद जताई कि संसत समवाद का मजबूत माध्यम साबित होगी संसत को तीर्त क्षेत्र भी कहा प्रधान मंतरी मोदी ने और साथ ही उन्हों ने कहा कि ये एक महतपूर्ण मौका है भारत के लिए अगले 25 साल भारत के लिए महतपूर्ण है और जब आजादी के 100 साल पूरे होंगे तो उस समय का भारत हम कैसा बनाएंगे कि इस तरीके का भारत होगा उसकी नीव रखने का ये समय है एक बार फिर आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहा प्रधान मंतरी मोदी ने मौनसून सत्र की शुरुवात से पहले नमस्कार साथियों ये सत्रा मौसम से तो जुड़ा हुआ है अब दिल्ली में भी वर्षापना दस्तक देना प्रारम किया है दिगी फिर भी नब भार की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी की नहीं होगी ये कालखन एक प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है ये आजहादी के अमरित महत्वचव का कालखंड है पंदरा अगस का विशेश महत्वप है और आने वाले पचीज साल के लिए देश जब सताब्दी मनाएगा तो हमारी पचीज साल की आत्रा कैसी रहे हम कितनी तेज गती से चले कितनी नई उचाईयों को पार करे इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है और उन संकल्पों के प्रती समर्पित हो करके देश को दिशा देना सदन देश का नित्त्व करे सदन के सभी मान्य सदस्य राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्य बने उस अर्थ में ये सत्र भी बहुत महत्वपून है ये सत्र इसले भी महत्वपून है कि इसी समय राष्ट्रदिपद और उपराष्ट्रदिपद के चुनाज हो रहे हैं आज मत्दान भी हो रहा है और इसी कालखंड में देश को नए राष्ट्रदिपद नए उपराष्ट्रदिपद उनका मारदर्शन प्रारंब होगा हम हमेशा सदन को संबाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं पीर सक्षेत्र मानते हैं जहां खुले मन से संबाद हो जरुवत प्रड़ का वाद विवाद हो आलोचना भी हो बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके चीजों का बारिकियों से विश्ट्लेशन हो ताकि नीती और निनयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके मैं सभी आदनिय सांसदों से यही आगर करूँगा कि गहन, चिंतन, गहन, चर्चा उत्तम, चर्चा और सदन को हम जीतना ज्यादा प्रोड़क्टिव बना सके सदन को जीतना ज्यादा फुटफुल बना सके उसलिए सब का सयोग हो और सबके प्रयाश से ही लोक्तंत्र चलता है सबके प्रयाश से ही सदन चलता है सबके प्रयाश से ही सदम उत्तम नेने करता है और इसलिए सदन की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वाह करते हुए इस सत्र का राश्ट हिप में सरबाती को प्योग करे और हर पल याद रखे कि आज़ादी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्द की जेलों में काटी कुछ ने शहादत स्विकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदर आगश सामने है तब सदन का सरबादिक सकारात्म गुपियों को यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद